तो राम राम भाईयो क्या आपको पता है जब आदिपूरूस का टीजर आया था उस समय पे लोगों ने वीएफेक्स को बहुत क्रिटिसाइज किया था तब डिरेक्टर ने ये बहाना मारा था कि इस मूवी को तुम मॉबाइल लैप्टॉप और टीवी में देखकर जज नही में अगा है क्योंकि हमें लगा था कि 8 महीने मिले है तो कुछ तो इंप्रूव किया होगा लेकिन इंप्रूमेंट की तो बात ही छोड़ दो बलकि लोग दिन में उनकी गलती पकड़ न पाए इसलिए 80% सिन में पिछे का बेग्राउंड ही राजका कर दिया और इतने वाई ये डाइलोग क्यों है तो उनका जवाब सुनिए मैं एक छोटे से गाउं से आया हूँ हमारे यहाँ दादिया नानिया जब रामायन की कथा सुनाती थी तो ऐसे ही इसी भाषा में सुनाती थी एक और बात मैं आपको बताऊंगा ये जो डाइलोग जिसका आपने जिक्र किया ये डाइलोग इस देश के संत इस देश के बड और जो तुमने बनाया है वो रियल कटना पर आता रहे इतना भी दिमाग नहीं है क्या छोटी बच्चियों क्या अब बात करते हैं 600 करोड के पैसो पे जो वी एफेक्स बनाए है इसमें आदे से ज्यादा तो दूसरे मूवी की कॉपी है जैसे कि आप ये देखिए बाली का ये वाला सिन जंगल बुक मूवी से कॉपी है अनुमान जी का ये पानी वाला सिन सेम टू सेम मैन आप स्टिल मूवी से कॉपी है और रावन का ये वाला सिन गेम आप थ्रोन से कॉपी है ये तो देखे हमने फोरें कंट्री की कॉपी आप ये सिन देखिए शिर्फ सिवलिं के अलावा पूरा सिन चार एनर्शिमा रेड़ी मूवी की कॉपी है प्रबास का ये सिन बाहुबली का कॉपी है ये तो वही बात हो गई न मेरा माल चुरा कर मेरे कोई बेचता है अब बात करते हैं केरेक्टर डिजाइन और डेवलोपमेंट की मेरे को एक बात बताओ प्रब मन से पूरी मूवी में उतने रियक्शन नहीं निकले जीतना नहा ककर एक बार रूती है उसमें निकलते हैं अब वीडियो बराने के पीछे का इंटेंशन यही है कि जब हमने रामायन देखी थी उसमें स्री राम जी का सरल रैठान, सरल वानी और सपष्ट भासा दिखाई जो देखकर हमारे मन में उनकी इमेज ऐसी बन गई है और अधीपुरुस के डिरेक्टर ओम रावल का कहना है कि यह मूवी नहीं जनरेशन के लिए बनी है जरा तुम सोचो आज की जनरेशन को अगर यह मूवी दिखाएंगे तो उनको तो सच महीं लगेगा ना कि हमारे दे जिराम